नमस्कार मित्रों, punneit astrology के अगले वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं पंच महापुरुष योग के बारे में। और पंच महापुरुष योग में जो सबसे अच्छा एक पंच महापुरुष योग माना जाता है वो बनता है शुक्र के द्वारा। शुक्र बनाते हैं malavya yog अगर वो केंद्र भाव में हो, यानी कि पहले, चौथे, सप्तम या दसम दशम भाव में हो, और वो अपनी राशि स्वराशि के होकर के, यानी कि वृषभ राशि और तुला राशि इसके हों, यानी अगर आपके केंद्र भाव में तुला राशि है या वृषभ राशि है और उसमें शुक्र विराजमान है तो आपकी कुंडली में malavya yog बनता है। इसके अलावा एक दूसरी कंडीशन है कि अगर शुक्र उच्च के हो जाते हैं, यानी कि अगर वो मीन राशि के होते हैं और वो केंद्र में होते हैं, यानी कि एक चार सात एक चार सात दस भाव में, तो आपको malavya yog प्राप्त होता है। <clears throat> malavya yog क्या होता है, इससे पहले यह जानना होगा कि शुक्र किन चीज़ों को हमें दर्शाते हैं। शुक्र वैभव के स्वामी हैं, शुक्र संपन्नता दिखाते हैं, शुक्र विलासिता दिखाते हैं, लग्जरी दिखाते हैं। शुक्र आपको वो सब दे सकते हैं जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। भले एक व्यक्ति एक गरीब परिवार में जन्म ले, लेकिन उसे सारी सुख सुविधा जीवन में मिलती है। अगर हो सकता है कि उसका जो ऑफिस है वो उसको बहुत सुख सुविधा दे, या उसका कोई साथी उसको बहुत मदद कर दे, या अचानक से उसकी लॉटरी लग जाए, या उसका कोई जॉब कहीं ऐसी जगह लग जाए जो उसने कभी सोचा भी ना होगा। आपने ऐसे बहुत सारे उदाहरण समाज में देखे होंगे। ऐसे व्यक्ति malavya yog देखे जाते हैं अक्सर कि इनकी कुंडली में malavya yog किसी न किसी रूप में मौजूद है। यही नहीं, malavya yog अगर आप वैभव और सुख सुविधा से संपन्न हैं, क्योंकि वो सिर्फ शुक्र नहीं और भी बाकी ग्रह निर्धारित करते हैं, तो आपके पास बहुत सारा धन प्राप्त होता है, आप करोड़पति होते हो, आपके पास लग्जरी गाड़ियाँ, बहुत सारे पैसे, बहुत सारी सुख सुविधा संपन्नता अपने आप आती है। कई बार ये योग शादी के बाद फलित होता है और ये भी देखा जाता है कि पार्टनर के आने के बाद, लाइफ पार्टनर के आने के बाद सडनली आपके पास या तो बहुत पैसा आता है या लाइफ पार्टनर आपके जीवन में बहुत धन संपत्ति सुख सुविधा लेकर के आता है। तो malavya yog का होना कुंडली में अपने आप में एक बहुत बड़ा लक्ष्मी योग है। इसे बहुत बड़ा लक्ष्मी योग कहना अनुचित नहीं होगा। यहाँ पे मालव्य शुक्र के द्वारा बनते हैं, इसलिए महालक्ष्मी का जो इनके ऊपर आशीर्वाद है उन जातकों के ऊपर वो सदैव बना रहता है। यानी एक ये अखंड लक्ष्मी योग की तरह एक माना जा सकता है मालव्य योग को, क्योंकि शुक्र केंद्र भाव में रह करके अपनी जो पावर है, जो जो विलासिता की जो पावर है, जो लग्जरी की जो पावर है, वो कुंडली में बैठे जा, कुंडली में बैठ करके जातक की ओर प्रवाहित करते हैं। उस ऊर्जा से जातक को पूरा उसके जीवन को बदलने की क्षमता रखते हैं। अभी इसमें यह देखना होगा कि आपकी शुक्र की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा जब जब आपकी कुंडली में आएगी, आपका मालव्य योग किसी न किसी रूप में फलित होगा। तो आप अपना कुंडली लेकर के दशा महादशा के हिसाब से पूरा नोट डाउन कर लें। जब जब शुक्र की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा आ रही है, वो डेट्स को कहीं इंपॉर्टेंट जगह पे डायरी में लिख लें, उन डेट्स को मार्क करके रख लें, उन डेट्स में देख लें कि गोचर में शुक्र की स्थिति क्या है। इस तरह से आप मालव्य योग का असर समझ पाओगे। मालव्य योग में उत्पैदा होने वाला जो जातक है वो काफ़ी सुख सुविधा भोगता है, लग्जरी गाड़ियाँ और पैसे, वॉचेस, परफ्यूम्स, बहुत सारे अच्छे नए कपड़े, करोड़ों की ज्वेलरी, करोड़ों की चीज़ें, और दिखने में भी सुंदर होता है, आकर्षित लोग होते हैं उसके चेहरे और उसके हाव भाव पहनावे देख करके। ये सब मालव्य योग प्रदान करते हैं। मालव्य योग की खास बात यह होती है कि आपको रिसोर्सेज यानी कि जो जो सम, जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा उपलब्ध होती हैं, तो आपको चीज़ें उपलब्ध होने में मुश्किल नहीं होती, यानी कि आपको मिल सकती हैं चीज़ें। तो पहले आप अपने आप को बढ़ाएं, अपने आप को संपन्न बनाएं और फिर औरों को भी संपन्न बनाएं। क्योंकि जो लक्ष्मी है, लक्ष्मी यानी कि जो रुपए है, करेंसी है, मनी है, धन है, वो चलायमान है। उसे देना, उसे दान देना, उसे आगे बढ़ाना, उसको सर्कुलेट करना, लोगों की मदद करना, ये इसका इसका इसको बोल सकते हैं धर्म है, इसका सत्य धर्म है। इसलिए इसको आगे बढ़ाने के लिए आपको भी अपना योगदान देना पड़ेगा। मालव्य योग अगर आपकी कुंडली में होता है तो आप चाहे किसी भी परिस्थिति में हो, हो सकता है कि आप एक फाइनेंशियल जो आपकी कंडीशन है, आर्थिक जो स्थिति है वो काफ़ी निम्न स्तरीय है, हो सकता है आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी उच्च है, हो सकता है आप लोअर क्लास से बिलोंग करते हैं, मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं या अपर क्लास से बिलोंग करते हैं। मालव्य योग आपको फलित ज़रूर करेगा। कैसे? हो सकता है कि आप दस हज़ार रुपये महीना कमाते हो, अगर आप महीने का दस हज़ार कमा रहे हैं तो हो सकता है आपके लिए पचास हज़ार की जो चीज़ है, आईफोन जैसे चीज़ हो गई, वो हो सकता है आपके लिए लग्जरी हो। लेकिन जो पाँच करोड़ महीना कमा रहा है उसके लिए आईफोन लग्जरी नहीं है, उसके लिए शायद पचास करोड़ की फरारी या कोई और पचास करोड़ की कोई प्रॉपर्टी लग्जरी हो जाएगी। अपनी अपनी स्थिति में लग्जरी डिफाइंड होती है। मालव्य योग आपको वो लग्जरी देते हैं जो कि आपने कभी सोची भी नहीं होगी, अगर ये योग अपने आप को सही तरीके से फलित कर दे तो।
अगर ये योग सिर्फ आपकी कुंडली में मौजूद भर है, सिर्फ प्रेजेंट भर है, चाहे वो किसी भी स्थिति में हो, वो आपको एक बहुत अच्छी पोजीशन तक पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा। जो उसकी पावर होगी वो उसको देगा ही देगा। तब आप कुंडली में अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है आपकी कुंडली में malavya yog हो और आपको ये दिखे कि आपके पास फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, तो आपको लगेगा कि ये कैसे हो रहा है। एक्चुअली अगर आप अपनी कुंडली को देखोगे और अगर malavya yog के बावजूद आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अगर अच्छी नहीं है, इसका मतलब ये है कि या तो malavya yog के ऊपर कुंडली में कोई श्राप है, क्योंकि श्राप अगर किसी कुंडली में हो जाता है तो वो किसी भी बड़े योग को ओवरराइड करने की क्षमता रखता है, उसको ऊपर, उसके ऊपर काम करने की क्षमता रखता है। एक तो आपको वो देखना पड़ेगा। दूसरा भंग देखना पड़ेगा, कोई ऐसा तो नहीं कि कोई राहु, शनि, केतु इस योग को भंग करे, क्योंकि शुक्र एक सॉफ्ट प्लैनेट है, सौम्य ग्रह है। इनकी राहु की प्रेजेंस, केतु की प्रेजेंस इसको भटका सकती है। राहु का प्रेजेंस शुक्र के साथ malavya yog बनने से नेगेटिव तरीके से धन प्राप्ति के योग बना सकता है। शनि अगर शुक्र के साथ हो जाए तो धन देर से आता है, डिले होकर के आता है, आता है लेकिन देर से आता है। केतु हो जाए तो आपका मन करेगा कि आपके पास जो भी है वो दान दे दो, वो नहीं चाहिए मुझे। तो शुक्र अपने घर में होने के बावजूद वो अपने घर में रहना ही नहीं चाहता, क्योंकि केतु की प्रेजेंस वहां जाती है। तो इस तरीके से आपको malavya yog की स्ट्रेंथ और वीकनेस जज करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा। और अगर ये योग आपकी कुंडली में है और आपकी परिस्थिति अच्छी नहीं है, इसका मतलब कुंडली में कोई और ग्रह भी है जो इसको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है आपको। malavya yog उल्टा आपको जहां भी हो वहां तक लेकर के आ गया है। शायद आप वहां तक पहुंचते ही नहीं अगर आपकी malavya yog जैसी स्ट्रेंथ, पंच महापुरुष की स्ट्रेंथ आपकी कुंडली में नहीं होती। लेकिन मैंने अपने, अपने एक्सपीरियंस से और अपने बहुत निजी दोस्तों में ये योग देखा है और ये योग काफ़ी चमत्कारी है। मैंने देखा है कि बहुत गरीब से गरीब परिवार में होने के बावजूद इंसान, कुछ लोगों ने विदेश यात्रा की है, लग्जरी में रहते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा आ जाता है उनके पास, जो पैसा उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा वो पैसा भी आता है, और पूरा लक के थ्रू। ऐसा लगता है जैसे भाग्य बदल गया, भाग्य चमक गया, पर यहाँ भाग्य नहीं, यहाँ पे शुक्र का कमाल है। पर जब आपको ये मिलता है और तो आपको ये समझना होगा कि आप इसे कैसे, इसके साथ कैसे जिए। कहते हैं ना कि फेम, जैसे कहते जब शोहरत सिर चढ़ के बोलती है उस वक्त शायद दिमाग जो है वो घूम जाता है। तो आपको वो दिमाग नहीं घुमाना है, आपको बहुत धैर्य के साथ, बहुत ही पेशेंस के साथ, अपने पैसों को देखते हुए, अपनी चादर को देखते हुए उस हिसाब से इस योग को इस्तेमाल करना है। malavya yog आपको रिसोर्स देगा तो आप उस रिसोर्स को रिस्पेक्ट करें, उस रिसोर्स को बचाएं और अपने आप को धनी, सुख संपद, सुख के साथ आगे बढ़ाते हुए अपने जीवन का निर्वाह पूरे धर्म के साथ, पूरे उचित रास्ते के साथ, सही हेल्थ के साथ आप आगे बढ़ें। malavya yog आपको बहुत अच्छी हेल्थ भी देता है। malavya yog, अगर आपका malavya yog बहुत धनी है आप और malavya yog अगर होता है तो ऐसा भी देखा गया कि व्यक्ति के पास बहुत सारी गाड़ियाँ, बहुत सारे कपड़े, लाखों के जूते, लाखों की ज्वेलरी, वो पाँच लाख के कप में चाय पिएगा। मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको समाज में मिल सकते हैं। मतलब इतना धन जितना आपने कभी सोचा भी नहीं। तो यहाँ पे मालव्य योग का कहने का मतलब है कि ये अखंड लक्ष्मी योग भी है। लक्ष्मी आपके ऊपर एक तरीके से मेहरबान है, लक्ष्मी की कृपा है आपके ऊपर। तो आप इस केस में महालक्ष्मी की स्तुति करें, उनको, उनके चरणों में जाकर के उनकी प्रार्थना करें कि आपको इस काबिल बनाएं, इतना सामर्थ्य बनाएं कि आपके पास जितना भी पैसा हो उसमें से आप औरों की मदद भी कर सकें। क्योंकि मालव्य योग का एक नियम है कि अगर आपका आपके पास मालव्य योग की वजह से अगर बहुत पैसा या धन आ रहा है, उसका इस्तेमाल सही जगह होना चाहिए, उसका उपयोग अच्छे कार्यों में आपको करना होगा, क्योंकि शनि वरना इसकी सबसे बड़ी बाधा बन सकते हैं, शनि उसको ब्लॉक कर सकते हैं। तो आपको ये भी देखना होगा कि अगर शनि का किसी भी तरीके से प्रभाव आपके मालव्य योग के ऊपर पड़ रहा है तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट अपना पैसा जो है वो थोड़ा सा सही लेकिन देना चाहिए, अच्छे कार्यों में आपको लगाना चाहिए। लेकिन ये योग आप, ये योग आपको बहुत आगे पहुंचा सकता है। हो सकता है कि आपकी शादी एक धनी परिवार में हो जाए, हो सकता है कि आप अपने ब्यूटी की वजह से फेमस हो जाएं, मीडिया में आ जाएं, फिल्म्स में आ जाएं, हो सकता है कि आप Instagram में हो जाएं, आप इन्फ्लुएंसर बन जाएं। इस तरह के बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़, अनगिनत पॉसिबिलिटीज़ इस को इसमें बनती है मालव्य योग में। और अगर ये योग आपके नवांश कुंडली में हो जाता है तो आपका शुक्र अति पावरफुल हो जाता है। तब इसका मतलब ये भी है कि शुक्र से संबंधित कार्य करने में आपको फ़ायदा भी होगा, शुक्र से संबंधित कार्य करने में आपको बहुत लाभ मिलेगा। और इसके साथ साथ मालव्य योग आपको हर ऐश्वर्य और नेम एंड फेम भी देगा, तो आप उसका इस्तेमाल करें और इस योग को बेसिकली आप एंजॉय करें अगर आपकी कुंडली में है, और अपना जीवन सही तरीके से निर्वाह करें। इसी के साथ इस वीडियो में मैं अलविदा लेता हूँ। आगे और वीडियोस में आपसे मिलता रहूँगा। तब तक के लिए नमस्ते।